अस्सलाम वालेकुम, welcome to tiffin foodie. Tiffin foodie में आज हम आपको बनाना सिखा रहे हैं Chocolate Creamy Cheese Cake. बहुत ही मज़ेदार सा है, बहुत ही डिलीशियस है। तो आज हम आपको बताएंगे कि इसको हम कैसे बना सकते हैं और आप इसको घर में आसानी से कैसे बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपनी recipe. तो देखते हैं इसके लिए हमें कौन-कौन से Ingredients चाहिए। Recipe शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि इसमें हमने जो Creamy Cheese यूज़ की है वो उसकी recipe मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, डिस्क्रिप्शन पे मिल भी जाएगी। अगर आपको आ, किसी भी स्टोर से वैसे भी आसानी से मिल जाएगी, अगर आपको नहीं मिलती तो आप इसे घर में भी आसानी से बना सकती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं recipe. तो देखते हैं इसके लिए हमें मज़ीद कौन-कौन से Ingredients चाहिए। तो यहाँ पर हमने जो लिए हैं पानी, पानी गर्म लिया है, यहाँ Creamy Cheese लिया है, इसके बारे में मैं आपको बता चुकी हूँ। इसके साथ हमने बिस्किट लिया, आप कोई भी ले सकते हैं। Vanilla Essence है, Cream है, Dark Chocolate है, Gelatin है और बारीक पिसी हुई चीनी और मक्खन।
अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन पे जाकर सब्सक्राइब को प्रेस करें और साथ में लगे बेल आइकॉन को प्रेस करना भी मत भूलिएगा। इससे आने वाली हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।
चलें शुरू करते हैं हम अपनी recipe. तो यहाँ पर हमने चॉपर लिया है, यहाँ पर मैंने कैंडी बिस्किट लिए हैं। आप कोई भी बिस्किट इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई भी ओरियो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वीट के भी कर सकते हैं। कैंडी मैंने यहाँ पर लिए हैं, ठीक है। इनको अच्छी तरह से हमने चॉप करना है और पाउडर फॉर्म में बनाना है। तो इस तरह मैं इसमें सारे बिस्किट ऐड कर दूंगी और इसे चॉप कर लेंगे हम। ये देखिए हमारे बिस्किट चॉप हो चुके हैं। अब हम इसके अंदर जो हमारा मटर मक्खन था उसको हम पिघला के ऐड कर देंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। तो कोई भी आप Cake का मोल्ड ले लें और इसके अंदर ये बिस्किट जो हमने ये मक्खन ऐड करके और जो हमने मक्खन इस्तेमाल किया वो अनसॉल्टेड लेना है, हमने नमक के बगैर लेना है, ठीक है। और इसको अच्छी तरह से फैला देंगे। एक इसकी एक जो है लेयर बना लेंगे सीधी सी, चम्मच की मदद से बहुत अच्छी इसकी लेयर बन जाएगी आपको। इस तरह से हम सीधा कर लेंगे इसको। ये देखिए हमारा बिस्किट जो है वो बहुत अच्छी तरह से तय की शक्ल में आ चुके हैं। और अब हम इसको रेफ्रिजरेटर में रखेंगे पाँच से दस मिनट के लिए ताकि ये अच्छी तरह से मज़ीद जम जाए।
चलिए यहाँ पर हम अपनी Cream तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर हमने फ्रेश Cream ली है और नीचे किसी भी बाउल में आप बर्फ़ रख लें तो बहुत अच्छी तरह ये विस्क होगी Cream. कोई भी ब्लेंडर आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमने Cream ऐड कर दिया, ब्लेंडर को चलाएंगे और इसको अच्छी तरह से विस्क करेंगे। ये देखें, अब हम इसमें डाले हैं चीनी। पाउडर फॉर्म में हम इस्तेमाल करेंगे, दूसरी चीनी हम नहीं इस्तेमाल करेंगे। इसको मज़ीद विस्क करेंगे ताकि ये बहुत फ्लफ़ी बन जाए। ये देखिए हमारी Cream हो चुकी है फ्लफ़ी। अब हम इसके अंदर Creamy Cheese ऐड करेंगे और इसको मज़ीद विस्क करेंगे। इसको अच्छी तरह से विस्क कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे Vanilla Essence और मज़ीद इसको विस्क कर लेंगे। फ्लफ़ी सी हमने अपनी Cream बनानी है, बहुत ही अच्छी तरह से ये बन जाएगी, बहुत आसानी से आपकी ये घर में ही आप खुद प्रिपेयर कर सकते हैं। ये देखिए हमारी तैयार हो चुकी है। यहाँ पर हमने Gelatin लिया है, ठीक है। ये Gelatin जो है ये हमारी Cream को थिकनेस में मज़ीद मदद देगी। यहाँ पर हमने जो है गर्म पानी ऐड करना है, ठीक है। Gelatin में हमने हमेशा गर्म पानी ही ऐड करना है। गर्म पानी में ही ये बहुत अच्छा मिक्स होता है, ठंडे पानी में इसको हमने मिक्स नहीं करना। ये देखिए आप Cream हमने ले लिया, इसके अंदर जो हमने Gelatin मिक्स किया था वो हमने हल्के हल्के हाथों से इसमें ऐड कर देना और साथ चम्मच ही हिलाते जाना है अच्छी तरह से। ये देखें Cream में ऐड कर देना और मज़ीद इसको मिक्स कर लेंगे। इससे हमारी Cream जो है वो थिकनेस में मज़ीद इजाफा हो जाएगा। अब हम इसको, ये हमारे बिस्किट भी तैयार हो चुके हैं और Cream हम इसके ऊपर ऐड कर देंगे और इसको रेफ्रिजरेटर में मज़ीद रखेंगे 10 से 20 मिनट के लिए, ताकि ये अच्छी तरह से हमारी जो Cream है वो फ्रोज़न हो जाए। यहाँ पर हमने गर्म पानी लिया है, Chocolate को हम पिघला लेते हैं। यहाँ पर हम Dark Chocolate इस्तेमाल कर रहे हैं। फुल गर्म पानी लेंगे और इसके अंदर बॉल रख देंगे। 5-10 मिनट के अंदर ये हमारी Chocolate जो है वो अच्छी तरह से पिघल जाएगी और अब हम इसको मज़ीद आगे प्रोसीजर करेंगे। ये देखिए हमारी Chocolate पिघल चुकी है बहुत अच्छी तरह से। अगर आप इस तरह नहीं और अगर आपके पास अवन है तो आप अवन में भी बहुत अच्छी तरह से इसे पिघला सकते हैं। अब हम इसके अंदर Cream ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से इनको मिक्स कर लेंगे। इससे हमारी Chocolate मज़ीद थिक हो जाएगी। ये देखिए इस तरह से मिक्स कर लेंगे इसको अच्छी तरह से।
ये देखिए हमारी Cream भी तैयार हो चुकी है और Chocolate की अब लेयर एक ऐड करेंगे और इसको मज़ीद रेफ्रिजरेटर में रखेंगे ताकि ये मज़ीद अच्छी तरह से ठंडा हो जाए। ये देखिए इस तरह से Chocolate ऐड कर दिया और इसको रख देंगे हम। ये हमारा Cake तैयार हो चुका है। इसके ऊपर हम जो हमारे बिस्किट थे पाउडर फॉर्म में वो स्प्रे कर देंगे अच्छी तरह से। हमारा Cake जो है वो रेडी हो चुका है। इसको डेकोरेट करेंगे और ये हमारा Cake तैयार है। लीजिए हमारा Chocolate Creamy Cheese Cake तैयार है। बहुत ही आसान recipe आज हमने आपके साथ शेयर की है। उम्मीद है आपको हमारी recipe पसंद आई होगी। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा। इससे आने वाली हमारी हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। तब तक हमें दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।